ओके, तो यहां पर पहले अब मैं आपसे बात करता हूं सिलेबस के बारे में, फिर बात करेंगे पेपर पैटर्न के बारे में और फिर हम प्रॉपर सिलेबस शुरू करेंगे। हमारे पास तीन चीजें हैं। Number 1 excise, number 2 customs, number 3 service tax and VAT. Keep everything noted. Okay, so we have three things: excise, customs and service tax plus VAT. Examination weightage आपको पता है, excise is for 40 marks, customs is for 20 marks, service tax and VAT, this is also another 40 marks, right? अब यहां पर सर्विस टैक्स और वैट, इसमें बाइफर्केशन है, सर्विस टैक्स एंड वैट। और अभी तक जो ट्रेडिशन रहा है, इंस्टीट्यूट ने इसका बाइफर्केशन नहीं दिया, सर्विस टैक्स कितने मार्क्स का होगा, वैट कितने मार्क्स का होगा, बट ट्रेडिशनली जो अभी तक पिछले 5 अटेम्प्ट में हुआ है, service tax has been for 30 marks and VAT has been for 10 marks. अब ये जो मार्क्स का एलोकेशन है, this is the number of marks for which you can answer. Actually जो क्वेश्चंस होंगे वो इससे ज्यादा मार्क्स के होंगे, क्योंकि ऑप्शन में जाएंगे, राइट? तो जब आप टोटल करेंगे तो आपको एक्साइज मिलेगा 50 से लेकर 55 नंबर का, कस्टम्स मिलेगा 25 से 30 नंबर का, service tax and VAT this is another 50 marks. तो वो कंफ्यूजन वाले मार्किंग है। ये वो मार्क्स हैं जिसके लिए आप आंसर अटेम्प्ट कर सकते हैं। So paper is structured in such a way ताकि आप इससे ज्यादा कोई आंसर अटेम्प्ट ना कर सके। ओके, अब एक एक चीज के बारे में अलग अलग बात करें। एक्साइज के लिए हमको क्या क्या चीजें करना पड़ेंगी। For the purpose of excise, we have Central Excise Act. Number 2, Central Excise Tariff Act.
Number 3, central excise rules. Number 4, central excise valuation rules. Number 5, Cenvat Credit rules. और इसके साथ में we have miscellaneous provisions. तो मिसलेनियस प्रोविजंस में we have certain notification, some circular, कुछ और छोटे-मोटे प्रोविजंस।
Yes, sir. It's already there in the.
Okay, okay, तो ये सब चीजें हमको पूरा करना पड़ेगा। और इसमें से जो Cenvat Credit rules हैं, these are common for service tax also. तो Cenvat Credit rules अलग से नहीं है, तो Cenvat Credit rules for excise as well as for service tax, those are common, right. तो ये सिलेबस है हमारा एक्साइज के लिए, इतना पोर्शन हमको इसमें करना ही करना है। अब एक्साइज में जो क्वेश्चन पैटर्न है उसको भी हम समझ लें, उसके लिए इसको मिटा देता हूं। जो क्वेश्चन पैटर्न है, क्वेश्चंस उसमें तीन तरह के आते हैं। ओनली लॉ बेस्ड, दूसरा केस लॉज और तीसरा practicals. We have three types of questions in excise: only law based questions, case laws and also practicals. Practicals के एरियाज भी फिक्स्ड हैं जहां से क्वेश्चन आ सकते हैं। या तो क्वेश्चन होगा वैल्यूएशन में से, या क्वेश्चन मिलेगा हमको Cenvat Credit में से, या क्वेश्चन हो सकता है एसएसआई एग्जम्पशन में से। इन तीन एरियाज के अलावा एक्साइज में चौथा एरिया नहीं है जहां से प्रैक्टिकल क्वेश्चन आ सके, राइट। और प्रैक्टिकल क्वेश्चंस जो हैं कम से कम 10 नंबर और ज्यादा से ज्यादा 15 नंबर के हो सकते हैं। कम से कम 10 नंबर के तो प्रैक्टिकल क्वेश्चन होंगे ही होंगे, बल्कि 15 होने के चांसेस ज्यादा बनते हैं। तो अगर 15 हुआ तो मान लीजिए हर तीन टॉपिक में से एक एक क्वेश्चन बन जाएगा, राइट।
केस लॉज पर अभी रिसेंटली दो दिन पहले इंस्टीट्यूट ने केस लॉज की लिस्ट दे दी है which are relevant for the purpose of May exam, है ना, और उन्होंने टोटल 68 पेजेस की लिस्ट दी है। वो 68 पेजेस ही हमको करना है, उसके अलावा कोई केस लॉ हमको नहीं करना। Any old case law is irrelevant for your exam. Knowledge base के लिए बहुत अच्छा है। पुराने केस लॉ की डेकोरेटिव वैल्यू होती है, कॉस्मेटिक वैल्यू होती है, आप लिखते जाओ पुराने केसेस याद है तो शायद कुछ एक्स्ट्रा मार्क्स मिल जाए, लेकिन नहीं लिखने से एक भी नंबर कटता नहीं है, राइट। तो केस लॉ सिर्फ उतने ही रिलेवेंट हैं जितने इंस्टीट्यूट ने सजेस्ट किए हैं, और उन केस लॉज को हम लिटरली कम से कम दिन में एक दफा जरूर पढ़ें। लिस्ट में बना के दे दूंगा आपको, समराइज कर दूंगा। तो कीप it sure कि आप दिन में एक बार उनको जरूर पढ़ें ताकि टाइटल आपको याद हो जाए। कंटेंट्स तो अपने आप याद हो जाते हैं, कंटेंट्स याद करने की जरूरत नहीं है, डिसीजन याद करने की जरूरत नहीं है, टाइटल जरूर याद करना पड़ेगा, राइट। तो वो याद करने का एकमात्र तरीका यही है कि रोज उसको एक दफे पढ़ते जाइएगा। केस लॉज भी यहां पर 10 से 15 नंबर के आपको मिल ही जाएंगे, 10 से 15 नंबर के केस लॉज आपको मिलेंगे। तो 2 या 3 केस लॉज आपको एक्साइज में अटेम्प्ट करना होंगे। अब बचा प्योरली लॉ बेस्ड क्वेश्चंस। तो प्योरली लॉ बेस्ड क्वेश्चन का वेटेज भी कम से कम 10 से 15 नंबर का होता ही है, बल्कि कभी-कभी यह बढ़, बढ़ के 20 नंबर तक भी पहुंच जाता है। तो पहले लॉ, उसके बाद case law, right. When the law is clear then the case laws are clear. तो ये जो 30 मार्क्स हैं ये प्योरली आपके इस पर बेस्ड है। अगर आपका लॉ क्लियर है तो केस लॉ क्लियर होगा, अदरवाइज केस लॉ सारा कंफ्यूजिंग हो जाएगा, राइट। एंड अगर ये आपके ये लॉ क्लियर है तो ये अपने आप क्लियर होने वाला है। कोई यहां पर कोई कैलकुलेशन लंबे चौड़े नहीं होते, calculations are very simple and those are purely based on law. What is to be added, what is not to be added, why something is to be added, why something is to be deducted, the reason of that is to be given, and that is based on law. So ultimately, what is the most important factor is the law part. ये सब चीजें आ ही जाएंगी। स्कोरिंग के हिसाब से बिल्कुल उल्टा है, राइट। स्कोर के लिए आपको यहां प्रैक्टिस करना है, यहां प्रैक्टिस करना है, लेकिन यहां प्रैक्टिस करने के लिए लॉ पहले आना जरूरी है, ठीक है। तो ये था सारा मामला एक्साइज में। अब बात करेंगे कस्टम में। कस्टम में नंबर 1, Custom act, number two custom tariff act, number three valuation. अब यहां पर वैल्यूएशन अलग-अलग है, import valuation and export valuation. उसके अलावा we have baggage rules, then there are duty drawback rules. इतनी चीजें हमें कस्टम के लिए करना पड़ेंगी। Custom act, custom tariff act, valuation, baggage rules and duty drawback rules, right. तो ये प्रोविजंस हमको कस्टम के लिए करना है। अब इसमें जो क्वेश्चन का जो पैटर्न है वही उसी तरीके का जो हम एक्साइज में ऑलरेडी बात कर रहे थे उसी तरह का है, लेकिन यहां पर प्रैक्टिकल के chances, practical and case law बल्कि दोनों के ही चांसेस कम है। तो law, case law and practicals. 20 number में से 5 से लेकर 10 नंबर के प्रैक्टिकल क्वेश्चंस हो सकते हैं। केस लॉज कस्टम में बहुत कम हुआ करते हैं, तो आप मान के चलिए 0 से लेकर 5 मार्क्स तक एक आध कोई केस लॉ आ गया तो आ गया, अदरवाइज नहीं भी हो सकता। इसलिए यहां पर लॉ पर वेटेज ज्यादा हो गया, इसका वेटेज 10 से लेकर 15 नंबर का हो सकता है। तो law is more important in customs even as compare to excise. तो यहां पर सारा का सारा ध्यान आपको एक्ट पर देना है as compare to practicals, right. अब तीसरा है हमारे पास, वो है सर्विस टैक्स। सर्विस टैक्स में छोटी-छोटी चीजें काफी ज्यादा हो गई। लिखते समय वो लिस्ट लंबी हो जाती है, लेकिन जब करने जाते तो पता लगता है कोई रूल तो 10 मिनट के हैं, कोई रूल 15 मिनट के हैं। Effectively it doesn't take so much of time, लेकिन लिस्ट थोड़ी सी कंपैरेटिवली ज्यादा है। Number 1, chapter 5 of finance act 1994, chapter 5 of finance act 1994। Number 2, service tax rules.
Number 3, service tax valuation rules. Number 4, point of taxation rules. Number 5, place of provision of service rules. Number 6, Cenvat Credit rules. Number 7, miscellaneous provisions, miscellaneous provisions या नोटिफिकेशंस वगैरह। तो Cenvat Credit rules यहां जो करेंगे और एक्साइज में जो करते हैं, those are common, है ना। तो except for the Cenvat Credit rules other things are different. लेकिन majority of the provisions related to service tax are based on the provisions of central excise. तो अगर सेंट्रल एक्साइज अच्छा है तो सर्विस टैक्स अच्छा होना ही होना है। और कई जगह तो ऐसी हैं कि अगर आप सेक्शन नंबर ओमिट कर दो तो उसका आंसर आप एक्साइज में लिखो या सर्विस टैक्स में लिखो, आंसर is same. वो जब हम करेंगे तो मैं बताता जाऊंगा, provisions are exactly same, right. तो अगर कंटेंट वाइज अगर सर्विस टैक्स पहले ले लिया जाए, this will take long time, लेकिन अगर एक्साइज पहले ले लिया तो वही टाइम यहां पर बच जाता है। तो अगर ये पहले किया तो एक्साइज में कम टाइम लगेगा, और अगर एक्साइज पहले किया तो यहां पर कम टाइम लगेगा, राइट। तो इतने सारे कंटेंट्स है सर्विस टैक्स के। अब यहां पर जो क्वेश्चन पैटर्न है ये कुछ कस्टम से मिलता जुलता है। क्वेश्चन पैटर्न जो है, law, case law and practicals. Case law की संभावना 0 से लेकर 5 मार्क्स की, प्रैक्टिकल एक ना एक तो इसमें आ ही जाएगा, और ये हो सकते हैं 5 से लेकर 10 नंबर तक के। तो जो लॉ है that is bound to be there for 20 marks, 20 और मोर मार्क्स, राइट। तो यहां पर लॉ सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हो गया, जबकि अगर आपको वास्तविकता बताऊं सबसे इजी पोर्शन यही है, क्योंकि इसमें जो आपको बिल्कुल नया करना है वो है definition of service, negative list of services and exempted services. अगर ये छह पेज आपने अच्छे से रट लिए, आप मान के चलिए आपका ये पोर्शन हो गया। मानना इसलिए बिकॉज वो नया है, उसके आगे जो है substantial part is similar to excise, जो छोटे मोटे वेरिएशन है वो है। तो ये जो छह पेजेस का जो मटेरियल है, that is list of services, list of negative services and exempted, इन चीजों को हमको बिल्कुल क्रैम करना पड़ेगा। क्रैम कर लिया, substantial burden of the service tax is gone. Case law institute ने ऑलरेडी दे रखे हैं, वही करना है। और फिर बचे प्रैक्टिकल्स। प्रैक्टिकल की संभावना इस एग्जाम में मुझे कम लगती है। कमिंग एग्जाम में chances of practical questions are comparatively less because negative list पहली बार एप्लीकेबल होगी, राइट। अभी तो बहुत सारे लोगों को पता ही नहीं है किस तरह के प्रैक्टिकल्स उसमें बनेंगे। तो लेट्स सी कि इस बार क्वेश्चंस आते हैं या नहीं आते। जो आने की संभावना है वो भी ये छह, छह पेजेस के जो कंटेंट्स है उसी पर सब आंसर होने वाला है। तो ये था सारा हमारा कंटेंट्स एंड क्वेश्चन पैटर्न। तो सबसे ज्यादा ध्यान किस पर देना है? एक्साइज तो करना ही करना है, एक्साइज के साथ सर्विस टैक्स अपने आप हो जाता है, राइट। कस्टम्स जो है वॉल्यूम वाइज ज्यादा है, स्कोरिंग उसमें कम है। तो वॉल्यूम करते समय ज्यादा लगता है, लेकिन एक दफा हो गया यू विल फाइंड कि आप यहां से घर पहुंचते पहुंचते कस्टम पूरा रिवाइज कर चुके हैं। Custom is so simple, right. तो कस्टम करने के समय टाइम ज्यादा लगेगा, लेकिन रिवीजन के समय वो चीजें बहुत ज्यादा सिंपल हो जाती। लेकिन जब एग्जाम के लिए खासतौर पर तैयार करते हैं, जब आपके पास वो दो दिन होते हैं, उस समय क्या करना है? उस समय अप्रोच हमारी बिल्कुल उल्टी हो जाती है। सबसे पहले प्रैक्टिकल क्वेश्चंस करेंगे। प्रैक्टिकल क्वेश्चन कितने करना है वो सब मैं क्लास में करा दूंगा, उसके अलावा आपको कुछ नहीं करना है। वही चीजें रिपीटेडली, रिपीटेटिवली आपको करते जाना है, एक बार, दो बार, तीन बार। कई बार लगेगा चाइल्डिश है कि वही का वही दोबारा क्यों करना है, लेकिन यहां पर पैटर्न के मार्क्स मिल रहे हैं, है ना। यहां पर आपने कैलकुलेशन गलत कर दिया उसके नंबर शायद नहीं कटेंगे, लेकिन जो चाहिए अगर वो नहीं लिखा उसके नंबर जरूर कटेंगे, इसलिए उनको आपको बार-बार करना पड़ेगा। केस लॉज नंबर टू पर आएंगे, क्योंकि प्रैक्टिकल एंड केस लॉज मिलाकर आपको एग्जाम में कम से कम पचास नंबर मिलेंगे ही मिलेंगे, और ये सब पूरा करने के लिए आपके पास छह घंटे हों वो काफी है। फिर एक दिन आपके पास पूरा बचेगा, है ना, जो एक दिन पूरा बचेगा उसमें सारी थ्योरी पूरी थॉरली पढ़ना है, और फिर आपके पास तीसरे दिन का हाफ डे और होगा, उसमें तीनों चीजें सीक्वेंस में पढ़िए। तो होगा ये कि वो दो दिन में भी आप दो से तीन रिवीजन करके आप एग्जाम में जा पाएंगे, तैयारी उसकी बहुत अच्छे से होगी, राइट। तो फ्रेंड्स अभी जो पहला टॉपिक मुझे शुरू करना है वो है Cenvat Credit रूल्स।
तो CENVAT Credit रूल्स में in total we have 16 rules. Number कम है, वॉल्यूम ज्यादा है। अगर इसको कंपेयर करें सेंट्रल एक्साइज रूल से तो देयर आर 31 रूल्स, लेकिन वो 31 रूल्स करने के लिए टाइम लगता है इससे भी आधा, है ना। तो यहां पर नंबर कम है लेकिन वॉल्यूम ज्यादा है, कंसेप्ट ज्यादा है। CENVAT Credit रूल्स में सबसे पहले हम बात करते हैं एप्लीकेबिलिटी की, फिर मैं आगे बात करूंगा कंसेप्ट के बारे में। Applicability, applicability point of view से will divide that in two parts, manufacturer and service provider. Manufacturer and service provider. For a manufacturer, CENVAT credit is available throughout India. For a manufacturer, CENVAT credit is available throughout India. But for a service provider, CENVAT credit is available throughout India except Jammu and Kashmir. Jammu and Kashmir state में सर्विस टैक्स के प्रोविजंस एप्लीकेबल नहीं है, इसलिए वहां पर सर्विस प्रोवाइडर को CENVAT Credit भी नहीं है, राइट। ये एक बेसिक इक्वेशन आपको बता रहा हूं, वो इक्वेशन पूरा CENVAT Credit आपको समझने में मदद करेगा। CENVAT Credit is available अगर आगे टैक्स लायबिलिटी है, और ये जो टैक्स लायबिलिटी है या तो ये एक्साइज की है या ये सर्विस टैक्स की है। So person who is liable to pay either excise और service tax is entitled to get the credit. इसको रिवर्स भी करते हैं।
अगर क्रेडिट है तो टैक्स लगेगा ही लगेगा, और अगर टैक्स है तो क्रेडिट मिलेगा ही मिलेगा। ये इक्वेशन आपको बहुत काम आएगी पूरा कंसेप्ट समझने में कि अगर टैक्स लायबिलिटी है, टैक्स इज आइदर एक्साइज और सर्विस टैक्स, तो अगर ये टैक्स लायबिलिटी है तो CENVAT Credit मिलना ही मिलना है, इसका कोई कारण नहीं कि वहाँ पर क्रेडिट ना मिले। और अगर क्रेडिट मिला है तो आगे टैक्स लगना ही लगना है, और उसका एकमात्र एक्सेप्शन है एक्सपोर्ट। वो भी आगे नोट कर देते हैं कि in case of export of goods और services there is no liability to pay excise और service tax, but CENVAT Credit is available. तो that is, that is the only one exception, उसके अलावा इसका कोई एक्सेप्शन है ही नहीं। अगर टैक्स है तो क्रेडिट है, और अगर क्रेडिट मिला है तो टैक्स लायबिलिटी होगी ही होगी। So only one exception, exception को हम यहां पर डाल देते हैं। In case of export of goods और services there is no liability of excise or service tax, but CENVAT Credit is available. तो जो ये इक्वेशन लिखा था उसी का एक्सेप्शन है। इक्वेशन सेज कि अगर CENVAT Credit है तो आगे टैक्स लायबिलिटी होगी ही होगी। रिवर्स करें तो अगर टैक्स लायबिलिटी है तो CENVAT Credit होगा ही होगा। इस इक्वेशन में एकमात्र एक्सेप्शन है हमारे पास एक्सपोर्ट, कि when the goods और services are exported there is no liability to pay excise duty और to pay service tax, but still CENVAT Credit is available, right? तो ये था एप्लीकेबिलिटी। तो एप्लीकेबिलिटी के बाद फिर मैं कंसेप्ट पे आता हूँ आगे कि CENVAT Credit का कंसेप्ट क्या है, right? Applicability, this is given in rule number 1।
Applicability of the Cenvat Credit rules, this is given in rule number 1, right? क्योंकि नॉर्मली होता ही है कि अगर रूल नंबर 1 डिस्कस नहीं किया तो बाद में कंसेप्ट में चले जाते हैं और रूल नंबर 1 हमेशा के लिए मिस हो जाता है। So that is the first thing. तो rule number 1, where the Cenvat Credit rules are applicable. So in, for a manufacturer, provisions are applicable throughout India. For a service provider, again throughout India, but except the state of Jammu and Kashmir. Why? Because provisions of service tax are not applicable in the state of Jammu and Kashmir. तो जहां टैक्स लायबिलिटी है ही नहीं, वहां पर CENVAT Credit होगा नहीं, इसके लिए ये इक्वेशन डाल दी। I hope it is clear. अब यहां से हम कंसेप्ट लेते हैं कि CENVAT Credit का कंसेप्ट क्या है। Concept of Cenvat Credit. This is a system or procedure. System कहें, प्रोसीजर कहें, उससे फर्क नहीं पड़ता। So this is a system or procedure under which a manufacturer of excisable goods who is liable to pay excise duty, manufacturer of excisable goods who is liable to pay excise duty, or provider of taxable services who is liable to pay service tax is given a credit, is given a credit for excise duty and service tax borne by him, borne by him on his capital goods, inputs and input services. So this is a system under which a manufacturer of excisable goods who is liable to pay excise duty or the provider of taxable services who is liable to pay service tax is given a credit for the excise duty and service tax borne by him on his capital goods, input and input services. अब ये सभी टर्म डिफाइंड है। कैपिटल गुड्स क्या होती है इसका डेफिनेशन है, इनपुट क्या है that is also defined, input services क्या है this is also defined. So every term is defined, उस पर हम डेफिनेशंस पर बाद में आएंगे।
कैपिटल गुड्स इनपुट्स पे वैट होता तो उसका क्रेडिट नहीं होता।
VAT is a different subject. इस केस में हम सिर्फ एक्साइज के बारे में बात कर रहे हैं। वैट का क्रेडिट है वो दूसरा इशू है, ये सिर्फ एक्साइज का क्रेडिट है। Okay, so now the credit is given. अब अगर क्रेडिट दे दिया गया, क्रेडिट का परिणाम क्या हुआ? It is a reduction in the cost. The effect of giving the credit is reduction in the cost of capital goods, input and input services. So when the cost of capital goods, input, input services itself reduces, the cost of production is also less. When the cost of production is less, the cost to customer is also less. So the purpose of this is to avoid cumulative effect of taxation, right? So there the credit has been given. Now what to do with the credit? उसके लिए इसको मिटा देता हूं, फिर यहां पर लिखेंगे। This credit is used by assessee. So assessee is either manufacturer or a service provider for payment of excise duty or service.